हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और प्रार्थना करूँगी ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। देखिए, आज की वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं कुछ खास और कुछ स्पेशल की, यानी कि आज हम बात करेंगे आपकी कौन सी मन्नत है जो कल जल्द ही पूरी होने वाली है। तो चलिए, बहुत बड़ा टास्क है आपके लिए, बिना टेंशन लिए, बिना कुछ सोचे, फ्रीली माइंड होते हुए, माइंड को रिलैक्स करते हुए स्क्रीन पर तीन कॉइन दिखाई दे रहे होंगे। फर्स्ट फाइव रुपीज़ का है, सेकंड टेन रुपीज़ का और थर्ड टू रुपीज़ का। इन तीनों में से कोई एक कॉइन चूज़ कर लीजिए, उसके बाद हम देखेंगे कल आपकी कौन सी मन्नत पूरी होने वाली है, आखिर क्या होने वाला है कल आपके साथ। चलिए शुरुआत करते हैं जल्दी से वीडियो की। टेंशन फ्री हो जाइए, कॉइन चूज़ कर लीजिए, रिलैक्स रहिए, देखते हैं यूनिवर्स और Tarot कार्ड क्या कहते हैं। चलिए फर्स्ट नंबर की बात करते हैं, जिन्होंने भी फाइव रुपीज़ का कॉइन अगर चूज़ करा है तो आपके लिए देख लेते हैं क्या कह रहे हैं यूनिवर्स, Tarot कार्ड क्या कहना चाहते हैं, आखिर क्या लिखा है आपकी किस्मत में और कल कौन सी मन्नत आपकी पूरी होने वाली है। तो जिन्होंने भी फाइव रुपीज़ चूज़ करे हैं उनके लिए सिर्फ इतना कहना चाहूँगी दोस्तों कि ना तो आपकी ज़िंदगी में ज़्यादा दुख है और ना ही आपकी ज़िंदगी में ज़्यादा सुख है। मतलब एक कार्ड ओपन हुआ है जो बता रहा है कि आप सुखी भी नहीं हैं तो आप दुखी भी नहीं हैं। कुल मिलाकर बैलेंसेबल लाइफ चल रही है। बहुत ज़्यादा पैसा है भी नहीं तो बहुत ज़्यादा कम भी नहीं है, मतलब मिडिल क्लास से हैं आप। काफ़ी अच्छा माहौल है आपके घर का, बहुत संस्कारी व्यक्ति हैं, तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। आप नीचे से ऊपर जा रहे हैं, यानी कि आप सीढ़ी दर सीढ़ी चढ़ने की प्रैक्टिस कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा छलांग मारने की सोच रहे हैं या बहुत ज़्यादा ऊपर की सोचते हैं। आप बिल्कुल दाल रोटी में इंटरेस्टेड हैं, आपको शांति चाहिए घर में, पैसा हो या ना हो। आपकी सबसे बड़ी मन्नत जो है वो यही है कि कहीं से आपको कोई बहुत अच्छी जॉब मिल जाए, आपकी मेहनत सफल हो जाए, आपके बच्चों का भविष्य बन जाए। बहुत जल्दी आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं कुछ ऐसा चमत्कार हो जाए कि जितनी भी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स चल रही हैं वो दूर हो जाए और जितनी भी घर में दिक्कतें चल रही है वो सारी सॉल्व हो जाए। आप कुल मिलाकर अपने परिवार के लिए बहुत ज़्यादा सोचते हैं, परिवार के लिए ही आपका जीवन है। तो ये चीज़ बहुत जल्द होने वाली है, इसलिए बिल्कुल टेंशन ना लें। बहुत जल्दी आपकी मन्नत पूरी होने वाली है जो आप सोच रहे हैं। कोई व्यक्ति है, या तो आप उन्हें पसंद करते हैं या वो आपको पसंद करते हैं, लेकिन आप दोनों को एक दूसरे का पता है आप बोल नहीं पा रहे हैं, तो हो सकता है कल आपकी मुलाकात हो, वो आपसे कल बात करें, आप भी उनसे कल बात करो। तो कहीं ना कहीं आप भी ये चीज़ चाहते हो कि उनकी तरफ से प्रपोज़ल आए और कहीं ना कहीं आप रिलेशनशिप को आगे बढ़ाएं, तो वो चीज़ भी हो सकता है आपकी मनोकामना ये भी पूरी हो। बहुत जल्दी कुछ परचेसिंग करने वाले थे आप अपने जीवन में, बहुत दिन से सोच रहे थे, तो उससे रिलेटेड कुछ सरप्राइज़ आपको मिल सकता है। कोई बहुत बड़ा स्पेशल दिन आपके ज़िंदगी का जो काफ़ी टाइम से आप सोच रहे थे कि ये हो जाए वो हो जाए, कोई व्यक्ति मुझे ऐसा सरप्राइज़ दे या वैसा दे दे, तो वो हो सकता है वो कल का दिन हो। यानी कि कल के दिन के बाद से आपके जीवन में एक नया मोड़ आएगा, एक नया सरप्राइज़ आएगा। तो टेंशन ना लें, बहुत बड़ा सरप्राइज़ आपको आपकी लाइफ में मिलने वाला है और बहुत जल्दी आप अपने लाइफ को अच्छे से एंजॉय करने वाले हैं। टेंशन फ्री हो करके आपकी लविंग लाइफ में बहुत अच्छी मोमेंट्स होने वाली है, रिलेशनशिप बहुत आगे बढ़ने वाली है। तो रिलैक्स रहें, अपनी लाइफ को एंजॉय करें। कल का दिन बहुत बेस्ट होगा, बस पॉजिटिव रहें, खुश रहें, प्रेजेंट को एंजॉय करें। सेकेंड नंबर की बात करें, जिन्होंने भी टेन नंबर का कॉइन चूज़ करा है, आपकी कौन सी मन्नत है जो कल पूरी होगी, देखते हैं Tarot कार्ड कौन सा कार्ड ओपन करते हैं। आपके लिए जो कार्ड ओपन हुआ है वो बता रहा है कि थोड़ा सा लालच आपके अंदर बढ़ रहा है। आप हमेशा बेस्ट चीज़ चूज़ करने की कोशिश करते हो। आपके आगे कितने ही ऑप्शन रख दें, लेकिन आप सबसे बेस्ट चीज़ चाहते हो। आपकी जो सोच है बहुत ऊंची है, आपकी पसंद जो है बहुत ऊंची है। आप हमेशा बड़े लेवल पे सोचते हैं, बड़े लेवल पे ट्राई करते हैं। अपने जीवन में जो हासिल करना चाहते हैं वो भी बहुत बड़े लेवल पे। आप चाहते हैं कि आप सबसे हटके हो, पैशन भी आप में बहुत है, आप लाइफ को बहुत अच्छे से समझते हैं, स्ट्रगल करना भी आपको बहुत अच्छा लगता है, मेहनत करना भी आपको बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि जब आपको पता है कि आपका लक्ष्य बहुत बड़ा है तो आप मेहनत करने से भी पीछे नहीं हटते, चाहे आपको मेहनत कितनी ही ज़्यादा क्यों ना करना पड़े। लेकिन बहुत अच्छी सोच है, पॉजिटिव थिंकिंग है, इसीलिए आप इतनी बड़ी सोच रख सकते हैं, इतना बड़ा सोच सकते हैं जीवन में। काफ़ी अच्छी सोच है आपकी। एक कार्ड ओपन हुआ है जो बता रहा है कि जीवन में आपको वो सारी खुशियाँ मिलेगी, वो सारे पल आप एंजॉय करेंगे जो आपके माइंड में आते रहते हैं। अगर कुछ रील्स देख रहे हैं तो आपके दिमाग में एकदम से आ जाता है कि यार मेरे लिए भी ये चीज़ होनी चाहिए, मेरे साथ भी ये चीज़ होनी चाहिए, तो तुरंत वो चीज़ होगी, इसलिए बिल्कुल टेंशन ना लें। कल जो आपकी मन्नत पूरी होने वाली है, मतलब कल आपको आपके लक्ष्य से रिलेटेड कुछ हिंट मिलने वाली है, कुछ क्लू मिलने वाला है। या तो कोई मेल आ सकता है, कोई कॉल आ सकता है, या कोई ऐसा संदेश आपको मिलने वाला है जिससे आपको पता चलेगा कि आपके जीवन में क्या चल रहा है, क्या हो रहा है, और अगला पड़ाव क्या है, अगली मोमेंट क्या है, वो आपको कल मालूम पड़ेगी। कोई व्यक्ति है जिन्हें आप पसंद करते हैं, जिन्हें आप चाहते हैं, जिन्हें आप चाहते हैं कि यार ये आपको समझे, कुछ एटीट्यूड भरा नेचर उनका भी है, कुछ ईगो आपका भी हर्ट होता है, कुछ एटीट्यूड आप में भी है, जिस वजह से आप लोग एक दूसरे को एडजस्ट नहीं कर पा रहे हैं, थोड़ी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। थोड़ा बिहेवियर को चेंज करें। पॉजिटिव तो आप हैं, लेकिन ज़िद्दी बहुत है आप, गुस्सा बहुत आता है, जिस वजह से रिलेशनशिप में थोड़ा प्रॉब्लम आ रही है। तो रिलेशनशिप को सुधारने की कोशिश आपको करनी चाहिए। आपको थोड़ा सा कहते हैं ना, थोड़ा सा एटीट्यूड कम करना होगा, ईगो जो है आपका हर्ट होता है उसे थोड़ा सा आपको कंट्रोल में लेना होगा, गुस्सा थोड़ा कंट्रोल में करना होगा। बहुत ज़्यादा आगे की नहीं सोचनी, बहुत ज़्यादा पास्ट में जाके नहीं सोचनी है। अगर किसी से कोई गलती हुई है तो हो गई भैया, अब कुछ नहीं कर सकते, तो उसे आगे बढ़ने की कोशिश करें, उस चीज़ को वहीं ख़त्म करें। रिलेशनशिप को एक और मौका आप दीजिए, आगे बढ़ें। थर्ड नंबर की बात करें, जिन्होंने भी टू रुपीज़ का कॉइन अगर चूज़ करा है, देख लेते हैं आपकी कौन सी मन्नत है जो कल जल्द पूरी होने वाली है, क्या लिखा है आपकी किस्मत में। चलिए देख लेते हैं Tarot कार्ड कौन सा कार्ड ओपन करते हैं। आपके लिए जो कार्ड ओपन हुआ है वो बता रहा है दोस्तों कि बहुत जल्द आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ आने वाली हैं। वो खुशियाँ जिनका आपको बेसब्री से इंतज़ार था। स्ट्रगल अब ख़त्म होने वाला है, मेहनत बहुत कर ली, अब अच्छे दिन आपके आने वाले। बहुत मेहनत करी है, बहुत लोगों के ताने सुने हैं, बहुत ज़्यादा नीचा दिखाया है लोगों ने आपको, बहुत परेशान हुए हैं। कभी-कभी तो आप अपने पास्ट के बारे में सोचते हैं या सुनाते हैं तो आपको रोना तक आ जाता है, ऐसी ऐसी कंडीशन है आपके साथ क्रिएट हुई है, बहुत परेशान हुए हैं। तो बिल्कुल टेंशन ना ले दोस्तों। मुझे भी जब आपके लिए कार्ड ओपन हुआ है तो मुझे खुद को थोड़ा सा आ, क्या बताऊँ आपको, बहुत अटपटा लग रहा है, लेकिन रियली बता रही हूँ, आप लाइफ में बहुत आगे जाओगे, इसलिए बिल्कुल टेंशन ना लो दोस्तों। आप अपनी लाइफ को अच्छे से एंजॉय करो, क्योंकि आप किसी की लाइफ में दखल अंदाज़ी नहीं करते हो। आपका हमेशा एक ही मानना है कि जो ईश्वर ने दिया है उसमें खुश रहना, ना तो किसी को कुछ बोलना, ना ही किसी से कुछ कहना। आप हमेशा ईश्वर पर भरोसा रखते हो, इस कदर भरोसा रखते हो कि ईश्वर भी आपसे कनेक्शन इतना स्ट्रांगली बना करके रखते हैं कि जब आप उनसे कुछ मांगते हो वो तुरंत आपको दे देते हैं। लेकिन आप बहुत ज़्यादा मांगने की इच्छा नहीं रखते हो। आप हमेशा सिर्फ यही चाहते हो कि जो होगा अच्छे के लिए होगा, ईश्वर जो देना है वो आप एक्सेप्ट कर लेते हो, आपकी बहुत बड़ी इच्छा नहीं है। दान पुण्य करने पर बहुत विश्वास रखते हो, दिल बहुत दयालु है, बहुत ही प्यारी सोच है, बहुत ही अच्छी सोच है, सबके लिए सोचते हो, सिर्फ अपने लिए नहीं सोचते हो।
आपकी सोच की वजह से आपको जीवन में वो उपलब्धि मिलेगी जिसके लिए आपने कभी कल्पना भी नहीं करी होगी, आपने सोचा भी नहीं होगा, ऐसा मुकाम आप हासिल कर लोगे। आपने कभी अपनी लाइफ में इतना बड़ा मुकाम हासिल नहीं करा होगा जितना बड़ा प्लेटफॉर्म आपको मिलने वाला है। वो प्लेटफॉर्म जिससे आप अपनी लाइफ की नई जर्नी की शुरुआत करोगे। कल जो मन्नत पूरी होने वाली है वो किसी खास व्यक्ति से होने वाली है। कोई व्यक्ति आपकी ज़िंदगी में आने वाला है जो आपके करियर को भी एक नई दिशा देने वाला है, जो आपकी लाइफ में एक नया पॉइंट ऑफ व्यू के रूप में किरदार निभाएगा। तो बिल्कुल टेंशन ना ले, ये व्यक्ति आपकी लाइफ में बहुत आपका सपोर्ट करेगा, आपको सही गलत के बारे में समझाएगा। एक तरफ से आपको गाइडेंस की ज़रूरत थी, काफ़ी दिनों से आप सोच रहे थे कि कोई व्यक्ति ऐसा मिले जो आपको गाइड कर सके, तो ये वही व्यक्ति होगा जो आपको गाइड करेगा। यानी कि कुल मिलाकर आपकी लाइफ के जितने भी कन्फ्यूजन्स थे कल दूर होने वाले हैं। तो टेंशन फ्री होकर पॉजिटिव रहें, अपने प्रेजेंट को अच्छे से एंजॉय करें। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी, पसंद आई हो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट सेक्शन में जय माता दी के जयकारे लगाएं, चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।